खावरों में बढ़ते हैं अगे धार, भूच्छार और कमाल मौरा मस्जित का मामला आज इंदोर हाइकोर्ट में पेश होगी SI की रिपोर्ट हाइकोर्ट में 600 पेश की रिपोर्ट पेश कर सकते है SI SI की रिपोर्ट पेश कर सकती है SI की तीम आप 600 पन्नों की रिपोर्ट पेश कर सकती है हाइकोर्ट में दोर हाइकोर्ट में 22 उलाई को मामले में सुनवाई होगी धार से इस ख़बर पर जहाज जानकारी के साथ साबर खान हमारे समधा मारे साथ जूड़ रहे हैं साबर, 600 बताया जारा है पन्नों की रिपोर्ट है वो आज पेश होगी क्र पेश में बिल्कुल जिते में आपको बता दूँ के मानी हाई कोट इंदौर में एक पेटिशन दायर कोई थी, जिसके सुन्वाई करते हुए, 11 मार्च को कोट ने आदेश गिया था, ASI को सर्वे के लिए, उस सर्वे के आदेश को लेकर, ASI द्वारा 22 मार्च से जो सर्वे शुरू किय गया था, वो सकत 90 दिन तक चला था, जिसमें 6 हफ्ते का समय कोट ने जिया था, कि इन 6 हफ्तों में आप अपनी वेज्यानिक सर्वेशन पूरा करें और इसी सर्वे की रिपोर्ट पेश करें, लेकिन इस सर्वे को काफी समय लग गया, इस समय खटम होने से पहले, ASI द्वा फिर एक अपेल आवेजन किया गया, जिसमें कहा गया कि सर्वे समय में पूर नहीं हो पाया है, इसलिए और समय को बढ़ाया जाए, जिसको सुनते हुए, मानिय हाई कोट ने उन्हें 8 हफ्ते का और समय एक्स्टा दिया था, और यह भी काकिती थी, कि इसके बाद और समय न पेश करनी थी अपनी, चुकि रिपोर्ट ASI अपनी तरह से तरफ से पूरी तयार नहीं कर पाई थी, तो एक बार फिर ASI दुवारा जो है, रिपोर्ट तयार करने के लिए समय मांगा गया, पोर्ट ने दोबारा उने जो है, समय दिया गया और आज वो समय आ गया है, जब अपनी रिपोर्ट जो है, हाई कोर्ट में पेश कर लिए, इसी को लेकर के जो है, बावीज जुलाई को हाई को सुनवाई होना है, तो आज सिर्फ रिपोर्ट पेश होगी, सुनवाई 22 जुलाई को होगी, जी, शुक्रिया सामिर आपका तमाम जानकारी के लिए, तो आज जुलाई को इस पूरे मामले में सुनवाई होगी अठानवे दिनों तक धारभूच शाला में सर्वे किया गया था है एसाई की टीम की तरफ से कई बार जो समय सी मती उसको बढ़वाया गया जिसके बाद को 98 दिनों तक सर्वे यहां पर किया गया और आज उसकी रिपोर्ट सौंपी जानी है